अस्सलाम वालेकुम tenth class. Tenth class last time जो डिस्कशन हमारे चल रही थी उसमें हमने आपको याद होगा equilibrium कांस्टेंट की डेफिनेशन पे बात हुई थी, ठीक है, और आप लोगों ने उस टॉपिक को अच्छी तरह समझ लिया होगा। Equilibrium कांस्टेंट के यूनिट्स के बारे में भी आप लोगों को बताया जा चुका है। Equilibrium कांस्टेंट के एक्सप्रेशन को कैसे बनाया जाता है वो भी आप लोगों ने सीख लिया। अब आते हैं इसके बाद अगला जो टॉपिक डिस्कशन करने जा रहे हैं और वो हमारा इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है और इसका नाम या इसको मैं आप सब आप लोगों को डिस्कस कर रहा हूँ आप लोगों से, वो लास्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज का, पेज नंबर 18 पर क्वेश्चन है what is the importance of equilibrium constant. Equilibrium constant की इंपॉर्टेंस क्या है? <clears throat> सबसे पहले बेटा यहाँ पर बात आती है equilibrium कांस्टेंट की डेफिनेशन पे। आपको वो डेफिनेशन पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं हम, ठीक है, और वो आप लोगों ने पढ़ भी ली है। अब आती है बात कि equilibrium कांस्टेंट की इंपॉर्टेंस क्या है। Equilibrium कांस्टेंट की इंपॉर्टेंस में सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है equilibrium कांस्टेंट की, उसकी मदद से हम क्या-क्या काम कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ स्टार्टिंग में आपको सबसे स्टार्टिंग की लाइंस में यहाँ पर इंपॉर्टेंस ऑफ equilibrium कांस्टेंट मिल जाएगी कि इंपॉर्टेंस क्या है इसकी। वो ये कि न्यूमेरिकल वैल्यू को अगर हम फाइंड आउट कर लेते हैं किसी भी equilibrium कांस्टेंट की, तो कहता है उससे हमें क्या फ़ायदा मिलता है, उससे हमें क्या हमें एडवांटेज मिलता है। उसका, उसका एडवांटेज ये होता है कि हम दो चीज़ें फाइंड आउट कर सकते हैं किसी भी रिवर्सिबल रिएक्शन की। एक वो चीज़ जिसे कहते हैं प्रिडिक्ट डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन, और दूसरी वो चीज़ है predicting extent of a reaction. ये दो चीज़ें हम क्या कर सकते हैं, ये फाइंड आउट कर सकते हैं। अब मैं इनको आपको समझा देता हूँ कि डायरेक्शन प्रिडिक्ट करना और एक्सटेंट प्रिडिक्ट, एक्सटेंट प्रिडिक्ट करना ये क्या चीज़ है। सिंपल सी लॉजिक है बेटा। प्रिडिक्टिंग द डायरेक्शन का मतलब ये है कि देखें रिवर्सिबल रिएक्शन जो होता है उसमें डायरेक्शन का पता नहीं होता कि वो फॉरवर्ड जाएगा या रिवर्स जाएगा, लेकिन न्यूमेरिकल वैल्यू सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें कि हमें उस न्यूमेरिकल वैल्यू की वजह से ये पता चल जाता है कि रिएक्शन जो जिस तरफ मूव करवाना चाह रहे हैं, जिस तरफ, अ, बढ़ रहा है रिएक्शन, वो आया फॉरवर्ड साइड पर जा रहा है या रिवर्स साइड पर जा रहा है। देखें आपको यहाँ पे numeric, knowing the numerical value of equilibrium constant से ही स्टार्टिंग की गई है बात की कि आप न्यूमेरिकल वैल्यू को अगर अंडरस्टैंड कर लेते हैं या आपको न्यूमेरिकल वैल्यू मिल जाती है तो उससे आप क्या कर लेते हैं, आप उसे प्रिडिक्ट करते हैं डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन को। यानी हमें इस चीज़ का आइडिया नहीं है रिएक्शन के अंदर ये फॉरवर्ड साइड पे और रिवर्स साइड पे जा रहा है, ये हमें नहीं पता। सिर्फ ये पता चल जाएगा कि ये न्यूमेरिकल वैल्यू है और इस न्यूमेरिकल वैल्यू का मीनिंग क्या है कि ये रिएक्शन फॉरवर्ड साइड पे जाने की कोशिश कर रहा है या रिवर्स साइड पे जाने की कोशिश कर रहा है। जस्ट इतना ही हमें पता चलेगा सिर्फ केसी की न्यूमेरिकल वैल्यू से। ठीक हो गया। अब उसने पहला जो, अ, इससे हम फ़ायदा हासिल कर सकते हैं equilibrium कांस्टेंट की न्यूमेरिकल वैल्यू से, वो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में लेकर आ रहा है। तो predicting the direction of a reaction में आप देखें, सबसे पहले तो डायरेक्शन को कहा कि रिएक्शन की अगर डायरेक्शन आपने निकालनी है किसी ख़ास लम्हे के लिए तो आपने करना क्या है, उसके लिए क्या करेंगे आप। आपने सबसे पहले बेटा इंसर्ट करना है। क्या इंसर्ट करना है? कंसनट्रेशंस को, रिएक्शंस की या प्रोडक्ट्स की, ये तो आपको मालूम है। रिएक्शन मिक्सचर के अंदर जब रिएक्शन चल रहा होता है, रिवर्सिबल रिएक्शन हो रहा होता है, रिवर्सिबल रिएक्शन में प्रोडक्ट्स भी होंगे, रिवर्सिबल रिएक्शन के अंदर रिएक्टेंट्स भी होंगे, ठीक है। अब उन सबको आपने इंडिविजुअली सेपरेट सेपरेट करके कंसंट्रेशन फाइंड आउट कर लेनी है। यानी कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं रिवर्सिबल रिएक्शन के, चाहे वो रिएक्टेंट साइड पर हैं चाहे वो प्रोडक्ट साइड पर हैं, आप उन्हें इंडिविजुअली क्वांटिटेटिवली मेजर कर सकते हैं, ठीक है। वो मेजर कर लें, करने के बाद आपने क्या करना है, उसके बाद वो आपसे वो ये बात करता है कि आप कोई भी रिएक्शन जो रिवर्सिबल होगा उसमें आप रिएक्शन के दौरान ही कंसंट्रेशन को उठाएंगे, कंसंट्रेशन को आप जो है वो पुट करेंगे। कहाँ पुट करेंगे? Equilibrium कांस्टेंट एक्सप्रेशन में। वहाँ पुट करने पर आप उस दौरान फाइंड आउट कर पाएंगे किस चीज़ को, आप उससे फाइंड आउट कर पाएंगे उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू, ठीक हो गया। कि, किसकी न्यूमेरिकल वैल्यू? Equilibrium कांस्टेंट की न्यूमेरिकल वैल्यू, ठीक हो गया। अच्छा, एक चीज़ जो यहाँ पे उसने आपको सामने जो डिस्कस की है, जो मैं आपसे भी आपसे, अ, डिस्कस करने जा रहा हूँ, वो ये कि डिटर्मिनेशन ऑफ केसी जो है आम तौर पे कैसे फाइंड की जा, की जा सकती है, कैसे फाइंड आउट की जा सकती है। तो वो कहता है कि आप किसी भी लम्हे प्रोडक्ट और कंसेंट प्रोडक्ट और रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशंस को equilibrium कांस्टेंट एक्सप्रेशन में पुट करें तो आप जस्ट क्या निकाल लेंगे, आप उससे उसकी केसी की वैल्यू डिटरमिन कर लेंगे, ठीक हो गया। ये आपको समझ आ गई होगी। पर्टिकुलर मोमेंट का मतलब किसी ख़ास लम्हे में, यानी उस लम्हे को बॉदर किया जा रहा है कि वो लम्हा जिसमें आपने कंसंट्रेशंस को पुट करना है वो एक स्पेसिफिक लम्हा होना चाहिए उस वक्त, ठीक है। तो आप उसके अंदर वो कंसंट्रेशंस को, प्रोडक्ट्स की रिएक्टेंट कंसंट्रेशंस को इंडिविजुअली क्वांटिटेटिवली पुट करेंगे। इंडिविजुअली का मतलब सेपरेट सेपरेट करके, और क्वांटिटेटिवली, क्वांटिटेटिव का मतलब ये कि आप उसकी क्वांटिटी को मेजर करेंगे, ईच कॉन्स्टिट्यूएंट जो है हर कॉन्स्टिट्यूएंट की क्वांटिटी को मेजर करेंगे, ठीक हो गया। अब एक रिएक्शन यहाँ पे देखा रहे हैं आपको, हाइड्रोजन और आयोडीन की रिएक्शन की बात हो रही है, उसमें हाइड्रोजन आयोडाइड बनता है और केसी की वैल्यू भी बताया जा रही है 57 है। ये वो न्यूमेरिकल वैल्यू जो किसी ख़ास मोमेंट पर निकाली गई है, ठीक हो गया। ये तो था जी हमने टर्मिनेशन किसकी की, केसी की, या केसी की वैल्यू टर्मिन कर ली। इसके बाद आते हैं अगले पैराग्राफ में, we will draw से शुरू करते हैं। यहाँ पे आप डिटर्मिनेशन लिखेंगे of Q C, reaction quotient. क्या मतलब कि ऊपर हमने, अ, जो प्रिडिक्ट करना था, डायरेक्शन, अ, प्रिडिक्शन की है, वो किस वक्त की है, जब रिएक्शन एक पर्टिकुलर मोमेंट के ऊपर आ चुका था। अब ये जो प्रिडिक्शन यहाँ पे करने जा रहे हैं, ये प्रिडिक्शन जो है <clears throat> ये वो प्रिडिक्शन है जिस वक्त हमें ये पा-, मालूम करना होगा कि रिएक्शन equilibrium स्टेट तक जाने तक या जाने से पहले पहले किस पेचीदगी से गुजर रहा है या किस स्टेप से गुजर रहा है, क्या वो फॉरवर्ड साइड से गुजर रहा है, क्या वो रिवर्स साइड से गुजर रहा है। तो ये चीज़ें हमें कहाँ से पता चलती हैं, ये हमें इस पैराग्राफ में हमें यहाँ पे बताएगा वो कि जी हम क्या करेंगे, हम ड्रॉ विड्रॉ करेंगे। क्या चीज़ विड्रॉ करनी है, यहाँ पे आप इसकी एक हेडिंग बना सकते हैं रिएक्शन क्वोशेंट, कि जी हम विड्रॉ करेंगे, किस चीज़ को विड्रॉ करना है, सैंपल में से कॉन्सेंट्रेशंस को, रिएक्टेंट्स की और प्रोडक्ट्स की, ठीक हो गया। और उसके बाद कहता है वो फॉर एग्जांपल हमारे पास कौन कौन सी प्रोडक्ट्स हैं रिएक्टेंट्स हैं, उसने बता दिया इंडिविजुअली हाइड्रोजन आयोडीन है, ये हमारे पास रिएक्टेंट्स है, हाइड्रोजन एंड प्रोडक्ट है, और उनकी कॉन्सेंट्रेशंस को उस रिएक्शन मिक्सचर में से निकाला। इंडिविजुअली आपके सामने ये क्वांटिटी दे दी गई है, हाइड्रोजन की क्वांटिटी है ten point one zero mole पर डी एम क्यूब, और इस तरह आई टू, और ये देखें आपके सामने एच आई है, ये, ये आपके पास प्रोडक्ट है। लेकिन ये जो चीज़ आपके सामने मैं मेंशन करने जा रहा हूँ वो एक चीज़ ये है जो आपके सामने ये टी आपको नज़र आ रहा होगा ब्रैकेट्स में, ये ब्रैकेट के बाहर जो टी मिला आपको नज़र आ रहा है, ये क्या है, ये क्या चीज़ है? ये चीज़ है असल में वो टाइम जिस दौरान रिएक्शन कोई ख़ास इंडिविजुअल स्पेसिफिक लेवल पर नहीं पहुंचा, मींस कि वो equilibrium कांस्टेंट, अ, जो है वो उस equilibrium की लेवल तक या equilibrium की स्टेप तक नहीं गया, उससे पहले पहले ही कॉन्सेंट्रेशन निकाल ली गई हैं। तो सबस्क्रिप्ट टी का मतलब है कि कॉन्सेंट्रेशंस को निकाला गया, मगर कब निकाला गया, जब टाइम स्पेसिफिक टाइम नहीं पहुंचा था या equilibrium की स्टेट नहीं आई थी, उससे पहले पहले ही कॉन्सेंट्रेशन निकाल ली गई। ये पुट करने के बाद उसने क्या किया, आपके सामने देखें, यहाँ पे आप देख सकते हैं उसने इस कॉन्सेंट्रेशंस को पुट किया, ठीक हो गया। तो ये कॉन्सेंट्रेशंस पुट करने के बाद एक एक वैल्यू आ चुकी है। <clears throat> ये वैल्यू क्या है, ये क्यों वैल्यू, वैल्यू कहते हैं इसे, इसे कहते हैं रिएक्शन कोशेंट। ये रिएक्शन कोशेंट आपको डिटरमिन करता है कि रिएक्शन किस साइड पे जाने की कोशिश करने की अपने आप को, अपने आप को ले जा रहा है, किस तरह की डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश कर रहा है। या तो वो फॉरवर्ड जा रहा है या रिवर्स जा रहा है। अब इसमें आपको गौर करें तो आपको समझ आ जाएगा एट इसकी जो है वैल्यू है क्यूसी की। ये क्यूसी क्या है, रिएक्शन कोशेंट है बेटा। ये रिएक्शन कोशेंट असल में प्रोडक्ट और रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशंस को इंडिविजुअली निकालना है और तब निकालना है जब ये रिएक्शन equilibrium स्टेट में नहीं गया होगा, ठीक हो गया। तो ये रिएक्शन कोशेंट हमारे पास इसकी वैल्यू एट आ रही है। तो अब आप देखें तो यहाँ पे हमें कंपैरिजन करना आसान हो गया, ठीक हो गया। यहाँ पे हम ये बता देते हैं कि हम, हमें मालूम है कि केसी की वैल्यू जो है वो आप देखें तो फिफ्टी सेवन है, ठीक है, और क्यूसी की वैल्यू क्या है वो एट है। तो इसका मतलब आप ये समझ लें कि रिएक्शन ने अभी आगे की तरफ जा सकता है, आगे की तरफ जाना है। तो इससे हमें पता चल गया कि क्यूसी और केसी की वैल्यूज़ को कंपैरिजन करने से हम रिएक्शन की डायरेक्शन फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक हो गया। अब देखें इसके बाद आगे अगर तीन तरह के कंपैरिजन में आप बात कर सकते हैं। पहला कंपैरिजन देखें यहाँ से शुरू होता है, if Q C less than K C, अगर रिएक्शन कोशेंट की वैल्यू equilibrium, equilibrium कांस्टेंट की न्यूमेरिकल वैल्यू से छोटी है तो रिएक्शन कहाँ जाना चाहिए। यहाँ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। ये याद रखिएगा बस कि क्यू सी जो है और के सी, देखें क्यू सी जो है वो क्या है, एक रिएक्शन कोशेंट है, और अगर क्यू सी की वैल्यू जो है वो लेस देन है किससे, के सी से, तो कहता है एक बात याद रखनी है कि जी रिएक्शन फॉरवर्ड साइड पे जाना चाहिए, ठीक है। ये याद रखिएगा, डायग्राम आपके सामने नजर आ रही होगी आपको, ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। अगर के क्यू सी की वैल्यू लार्ज है तो और क्यू सी के सी की वैल्यू स्मॉल है तो रिएक्शन कहाँ जाना चाहिए, देखिएगा डायग्राम में रिवर्स डायरेक्शन में जा रहा है। तो ये कंपैरिजन किया जा रहा है डायरेक्शन का। इससे अगले पेज पर देखें तो आपको नज़र आ जाएगा कि अगर क्यूसी और केसी जो है वो दोनों इक्वल हो जाएं तो रिएक्शन क्या होता है जी, रिएक्शन एक equilibrium स्टेट को अचीव कर लेता है। यानी कि केसी और क्यूसी अगर दोनों 57 57 हो जाए, जैसे पीछे हम डिस्कस कर चुके हैं, वहाँ पे तो 8 था, उसका मतलब उसने अभी फॉरवर्ड जाना है। लेकिन अगर यहाँ पे सपोज करें कि क्यूसी की वैल्यू फिर 57 आ जाती है और केसी की वैल्यू पहले से हम डिटर्मिन कर ली थी स्पेसिफिक टाइम पर और वो थी कि 57, तो इसका मतलब रिएक्शन किस में आ गया, equilibrium की सूरत में आ गया, equilibrium कंडीशन में आ गया। ठीक है, इसके बाद आते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक पे, या नेक्स्ट इसका जो कह लें कि इंपॉर्टेंस है कि न्यूमेरिकल वैल्यू हमें क्या बताती है। दूसरी इसकी ख़ास अहमियत जो है वो हमें क्या है, इससे हम प्रिडिक्ट कर लेते हैं। किस चीज़ को प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि जी रिएक्शन की हद क्या है। एक्सटेंट का मतलब मैं आपको समझा दूं, एक्सटेंट का मतलब क्या है बेटा, हद। न्यूमेरिकल वैल्यू से ये पता चल जाता है, क्या चीज़ का पता चलता है जी, एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन पता चल जाता है। एक्सटेंट का मतलब कि इस रिएक्शन की एबिलिटी क्या है, कितना प्रोडक्ट रिएक्टेंट्स की फॉर्म या रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। मतलब ये कि कोई रिएक्शन स्टार्ट हुआ, ठीक है, प्रोडक्ट तो बनानी बनानी है, अब दोबारा प्रोडक्ट ने दोबारा टूट के रिएक्टेंट भी बनाना है, रिवर्सिबल तो वही रिएक्शन होता है ना। तो अब ये बताना यहाँ पे ज़रूरी होगा कि, कि कौन से रिएक्शन ऐसे हैं जिनमें एक्सटेंट की या एबिलिटी है किस चीज़ में प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन को अचीव करने में या रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन को अचीव करने में। तो अब ये न्यूमेरिकल वैल्यू जो है वो प्रिडिक्ट कर रही है, क्या न्यूमेरिकल वैल्यू प्रिडिक्ट कर रही है कि बताती है कि जी रिएक्शन ने कहाँ तक अपने आप को ले जाने की सलाहियत रखता है, ये अपने आप को कहाँ तक ले जा सकता है। क्या प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बनाने की सलाहियत है, क्या रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाने की सलाहियत है, क्या ये वाकई में प्रोडक्ट से रिएक्टेंट और रिएक्टेंट से प्रोडक्ट दोनों बनाने की सलाहियत रखता है। तो इस तरह की वैल्यू से हम यहाँ से इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू जो केसी की न्यूमेरिकल वैल्यू है उससे ये भी पता चला लेते हैं कि रिएक्शन जो है वो फॉरवर्ड साइड पर तो जा रहा है या रिवर्स साइड पर जा रहा है, वो तो हमने पहले डिस्कस कर लिया, लेकिन क्या ये रिएक्टेंट की एबिलिटी है क्या कि वो प्रोडक्ट में चेंज हो सकता है, कितने हद तक जा सकता है रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में, या किसी प्रोडक्ट की एबिलिटी है कि वो रिएक्टेंट बना सकता है। तो यहाँ पे हम ये डिस्कशन करते हैं इसकी, इस टॉपिक से। सबसे पहली बात आती है कि इस लार्ज वैल्यू है, न्यूमेरिकल वैल्यू ऑफ केसी है। तो इसमें सबसे पहले तो आप यहाँ पे इसकी predicting the extent of reaction के लिए बात लिखेंगे कि न्यूमेरिकल वैल्यू जो होती है ऑफ equilibrium कांस्टेंट कहता है, प्रिडिक्ट करती है एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन, यानी कि ये बताती है कि कितनी हद है एक रिएक्शन के अंदर जो रिवर्सिबल रिएक्शन है कि वो प्रोडक्ट बना सकता है या प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बना सकता है या दोनों तरह के प्रोडक्ट और रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशंस को मेंटेन कर सकता है और equilibrium को की स्टेट को गेन कर सकता है, क्योंकि equilibrium की स्टेट अल्टीमेटली टास्क होता है रिवर्सिबल रिएक्शन का। लेकिन सबके सब रिवर्सिबल रिएक्शंस के अंदर ये एबिलिटी खासियत नहीं पाई जाती कि वो प्रोडक्ट रिएक्टेंट्स बना तो लेते हैं, मगर वो कंसनट्रेशंस को देखा जाए तो वो कंसनट्रेशन हर एक की क्या होती हैं, एक जैसी नहीं होती, बाज़ दफ़ा चेंजिंग में आ जाती हैं, क्योंकि जब डायनामिक equilibrium लगता है तो उस वक्त क्या होता है, फॉरवर्ड रिवर्स रिएक्शन का रेट बराबर हो जाता है और फॉरवर्ड रिवर्स रिएक्शन रेट दोनों में बराबर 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 चलना शुरू कर देते हैं। लेकिन क्या कंसनट्रेशंस भी इक्वल होती हैं? नहीं, कंसनट्रेशंस वेरी कर सकती हैं।
तो बात ये हो रही है कि हम ये देखते हैं कंसंट्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कि क्या वाकई में प्रोडक्ट रिएक्टेंट बना सकता है और ज़्यादा उसी मिकदार में बना सकता है जितना प्रोडक्ट खुद है, या वो रिएक्टेंट जो है वो प्रोडक्ट जो है रिएक्टेंट बना सकता है जितना वो खुद है। तो ये चीज़ें हम यहाँ से इसको जो है वो एवेलुएट कर लेते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू से ही। तो कहते हैं कि जी अगर लार्ज वैल्यू ऑफ केसी है तो इसका मतलब क्या होगा कि equilibrium पोजीशन को जो रिएक्शन हो रहा है, जो रिवर्सिबल रिएक्शन है, वो मिक्सचर जो है उसमें तमाम के तमाम प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, और रिएक्टेंट्स जो होते हैं उनमें निग्लिजिबल का मतलब कम है, और तकरीबन ये क्या हो चुका है, ये अपने आप को कंप्लीशन के प्रोसेस तक ले जा चुका है, यानी कि अब प्रोडक्ट की मिकदार बहुत ज़्यादा है, रिएक्टेंट कम है, तो इसका मतलब ये अपने आप को फॉरवर्ड ले जाने की सलाहियत रखता है। तो इसके अंदर एग्जांपल आप देख सकते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड की ऑक्सीडेशन हो रही है और कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, तो इसकी केसी की वैल्यू लार्ज केसी वैल्यू, इसका मतलब लार्ज केसी वैल्यू का मतलब क्या होगा कि जी प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, रिएक्टेंट कंसंट्रेशन क्या है, कम है। इसी तरह स्मॉल वैल्यू ऑफ केसी देखें, स्मॉल वैल्यू ऑफ केसी क्या है जी, अगर स्मॉल वैल्यू ऑफ केसी है तो इसका मतलब ये होगा कि रिएक्शन की इतनी एबिलिटी नहीं है कि वो प्रोडक्ट की फॉर्म क्या कर सके, क्रिएट कर सके। इसका मतलब कि रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन ज़्यादा है और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कम है, ठीक हो गया। इसमें आप देखें तो अमोनिया की एग्जांपल है, अमोनिया हमारे पास, हमारे पास रिएक्टेंट है और ये डिकम्पोज होता है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन में, तो ये प्रोडक्ट बनाने की सलाहियत नहीं रखता, यानी कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट कम है और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है। तो यहाँ पे बताने का मकसद है कि जिन रिएक्शंस की केसी की वैल्यू स्मॉल होती है तो उसको चलाने के लिए हमें कुछ ना कुछ क्या करना पड़ता है, पुशअप करना पड़ता है ताकि वो आगे की तरफ बढ़ जाए। तो जिनके लिए केसी की वैल्यू स्मॉल होती है इसका मतलब कि वहाँ पर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन कम है <clears throat> और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, यानी कि रिएक्शन में आगे बढ़ने की सलाहियत कम है और प्रोडक्ट बनाने की सलाहियत कम हो रही है, या प्रोडक्ट बनाने की सलाहियत कम है, लेकिन ये कि उसमें रिएक्टेंट बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ। तो ये न्यूमेरिकल वैल्यू हमें स्मॉल न्यूमेरिकल वैल्यू से अंदाज़ा हो जाता है। इसके बाद आते हैं लार्ज वैल्यू के बजाय या स्मॉल वैल्यू के बजाय हम नोमिनल वैल्यूज़ को डिस्कस करते हैं, या ना, ना बहुत लार्ज हो ना बहुत स्मॉल हो, यानी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ वो जो बहुत ज़्यादा मीडियम लेवल की हो। तो उसका मतलब ये होता है कि रिएक्शन, इन रिएक्शन में दोनों तरह के प्रोडक्ट कंसनट्रेशन अवेलेबल हो सकते हैं, रिएक्टेंट्स की कंसनट्रेशन भी हो सकती है, प्रोडक्ट कंसनट्रेशन भी हो सकती है। यानी केसी की वैल्यू मॉडरेट का मतलब कह सकते हैं इसको, न्यूमेरिकल वैल्यू जिसमें केसी की वैल्यू ना लार्ज होती है ना स्मॉल होती है, मॉडरेट वैल्यू ऑफ केसी होती है। तो यहाँ पे प्रोडक्ट और रिएक्शन की कंसनट्रेशन जो होती हैं वो कंपेरेबल अमाउंट्स में अवेलेबल होती हैं, ठीक है। इसमें आप देखें तो हमारे पास नाइट्रोजन, नाइट्रोजन ऑक्साइड की एग्जांपल है और वो जो है प्रोसेस कंप्लीट हो रहा है, उसके बाद नाइट्रोजन की नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस बन रही है। तो ये रिएक्शन में केसी की वैल्यू क्या है, मॉडरेट न्यूमेरिकल वैल्यू है। तो इस तरह से हमने इस लेसन में ये पढ़ा कि जी केसी की न्यूमेरिकल वैल्यू से हम क्या कर सकते हैं, दो तरह के काम कर सकते हैं। या तो हम नंबर वन पे क्या करेंगे, डायरेक्शन को डिटरमिन कर सकते हैं, या फिर हम क्या कर सकते हैं, इससे डिटरमिन कर सकते हैं एक्सटेंट का मतलब हद को मुकम्मल बता, बता सकते हैं कि इस रिएक्शन की हद क्या है।
क्या इसकी हद प्रोडक्ट, प्रोडक्ट है, क्या इसकी हद सिर्फ रिएक्टेंट की हद तक है, क्या इसकी, इसकी जो हद है वो रिएक्टेंट प्रोडक्ट दोनों साइड पे हो सकती है। तो ये करना म-, हमारा मकसूद था इस टॉपिक में, ये समझना हमारा मकसूद था इस टॉपिक में। उम्मीद है आप लोगों को ये टॉपिक अच्छा लगा होगा और आप लोगों को समझ में आई होगी। लेकिन अगर फिर भी कोई बड़ा प्रॉब्लम है तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। और इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों को इंपॉर्टेंट हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ये आपके बोर्ड में भी आ चुका हुआ है क्वेश्चन, ठीक है। तो इसलिए इसको अच्छी तरह आप कोशिश करें तैयार करें। जो इसका, जिसका जी हम क्वेश्चन पढ़, पढ़ रहे थे, इस ये लास्ट क्वेश्चन है आपके एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 4 कि जी what is importance of equilibrium constant, ठीक है। अ, बाकी जो क्वेश्चन है बेटा आप मुझसे पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।